आज 21 जून योग दिवस है आठ अरप लोगों की जनसंख्या वाली हमारी दुनिया में 30 करोड लोग रोज योगा अभ्यास करते हैं योगा अभ्यास करने वालों में 22 फिजदी महिला हैं योग के उत्पत्ति का उद्देश आत्मग्यान से जुड़ा था खुद के अंतस को समझने में योग क्रियाओं की मदद ली जाती है योग को वेश्वी करन के पांच शिर्श उधारनों में से एक माना जाता है हम भारती योग के लाभों से परिचित है हम जानते हैं कि योग शरीर की ही नहीं मन की मजबूती में भी मदद करता है लेकिन अधुनिक दुनिया खास कर विदेश में योग की लोगप्रियता कमोबेश नहीं है पिछले एक डेड़ दशक में से वे इस पर बकायदा शोध व अध्यन करते रहे हैं इसी आधार पर एक निगा डालते हैं योग के लाभों पर योग से मिलता है लचिलापन योग देता है तनाव में राहत योग मन को स्वस्त रखता है योग दिल की सेहत बहतर बनाता है योग से पॉस्चर सुधरता है योग से प्रतिरोधक शमता बढ़ती है योग संतुलन को बहतर बनाता है इतने लाभों के साथ आज से ही हम योग का श्री गणेश करते हैं इसी के साथ बने रही है राज नमा डिवी के साथ ता निवाद